हेलो बच्चों, this is OP Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours Mathematica by OP Gupta. आज के लेक्चर में हम लोग क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स के एमसीक्यूज की सीरीज शुरू करने वाले हैं। पहला टॉपिक क्या होगा, चलिए मैं आपको दिखाता हूं। तो जैसा कि यहां पर आप देख रहे हैं, we are going to start with algebra of matrices. ठीक है बेटा, तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लेते हैं। क्वेश्चन वन में क्या बोला हुआ है, let A be a square matrix whose elements are given by A I J. तो आपको मैट्रिक्स ए निकालना है। यहां पर इसे देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि मैट्रिक्स ए का ऑर्डर क्या होगा। मैट्रिक्स ए क्योंकि स्क्वायर मैट्रिक्स है तो इसमें जितने रो होंगे उतने ही कॉलम होंगे, तो basically number of rows and number of columns यहां पर टू होंगे। ठीक है, तो अब जब आप एलिमेंट्स लिखेंगे ना, तो ये आपका ए वन वन आएगा, ये A one two, A two one, A two two. ठीक है, अब इन एलिमेंट्स की वैल्यू निकालने के लिए हम यहां पर जाएंगे। ठीक है, ए आई जे को कंपेयर करो, ए आई जे को कंपेयर करो ए वन वन के साथ, फिर आप कंपेयर करो ए वन टू के साथ, फिर आप कंपेयर करो ए टू वन के साथ, फिर आप कंपेयर करो ए टू टू के साथ। तो इसके हिसाब से आपको आई और जे की वैल्यू मिल जाएगी। मतलब जब ए आई जे को इससे कंपेयर करोगे तो आई और जे की वैल्यू वन एंड वन रहेगी दोनों के लिए, लेकिन जब ए आई जे को इसके साथ कंपेयर करोगे तो आई की वैल्यू वन और जे की वैल्यू टू हो जाएगी। इसी तरीके से यहां पर कंपेयर करोगे ए आई जे को तो आई की वैल्यू टू होगी और जे की वैल्यू वन होगी। अकॉर्डिंगली आप इसके लिए भी समझ सकते हो। तो यहां पर सबसे पहले हम ए वन वन निकालेंगे, तो ए वन वन क्या आ जाएगा बेटा, वन स्क्वायर माइनस वन यानी जीरो का मॉडुलस जीरो ही रहेगा। ठीक है, फिर ए वन टू यानी वन स्क्वायर माइनस टू यानी माइनस वन का मॉडुलस यानी प्लस वन। फिर है आपका ए टू वन यानी टू स्क्वायर माइनस वन यानी थ्री का मॉडुलस यानी ये थ्री रहेगा। फिर इसके बाद ए टू टू तो टू स्क्वायर यानी फोर माइनस टू यानी टू का मॉडुलस यानी इस तरीके से। एक बार ऑप्शन चेक करो कौन से वाला ऑप्शन यहां पर सही होगा बेटा, ध्यान से देखिए, जीरो वन फर्स्ट रो में और थ्री टू, ऑप्शन बी सही हो जाएगा क्वेश्चन वन के लिए, ऑप्शन बी ठीक है। ठीक है बेटा, अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। क्वेश्चन टू में क्या है। क्वेश्चन टू ये रहा बच्चों, यहां पर आपको एक मैट्रिक्स इक्वल दे रखा है दूसरे मैट्रिक्स के, यानी इक्वलिटी ऑफ मैट्राइसेस वाला कंसेप्ट लगाएंगे और फिर यहां पर आपको x इंटू वाई निकालना है। ठीक है, x इंटू वाई। तो सबसे पहले इक्वलिटी ऑफ मैट्राइसेस कंसेप्ट का यूज करके आप इस एलिमेंट को कंपेयर करो ऐसे, और फिर x माइनस वाई को कंपेयर करो एलिमेंट फोर के साथ। इन दोनों को सॉल्व करना है, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देंगे। जैसे ही आप ऐड करोगे आपको मिलेगा टू एक्स इक्वल्स सिक्स, यानी x की वैल्यू आ जाएगी थ्री। तो y की वैल्यू क्या आएगी, x की वैल्यू थ्री यहाँ पुट कर दो, y की वैल्यू आ जाएगी टू माइनस एक्स यानी टू माइनस थ्री यानी माइनस वन। ठीक है बेटा, तो x इंटू वाई क्या हुआ, थ्री इंटू माइनस वन यानी माइनस थ्री, यानी ऑप्शन सी चेक करो, क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन सी सही हो गया। ध्यान से देखते रहना बेटा। अब आपके पास अगला क्वेश्चन आ गया है, that is question number three. Question three में आपको एलिमेंट ए वन टू दे रखा है इस तरीके से, इस मैट्रिक्स ए के लिए जिसका ऑर्डर है two by three, element A I J दिया हुआ है, ए आई जे की डेफिनेशन दे रखी है, तो आपको ना के की वैल्यू बतानी है। ठीक है, इस डेफिनेशन को हम लोग यूज करेंगे ए वन टू के लिए। ए वन टू मतलब आई और जे की वैल्यू वन एंड टू हो जाएगी रिस्पेक्टिवली, तो ये आपका बन जाएगा A one two is equal to E की पावर टू आई एक्स, आई की जगह पे वन डालना है मतलब ये ऐसे रहेगा, फिर ये साइन जे एक्स, जे की जगह पे टू डालना है मतलब ये हो जाएगा साइन टू एक्स। अब यहां पर साइन टू ए का हम फॉर्मूला लगा लेंगे, that is two sine x into में कॉस एक्स, और ये ई की पावर में टू एक्स तो है ही। इसे आप कंपेयर करो इसके साथ, क्योंकि दोनों ही ए वन टू के इक्वल हैं। ठीक है, तो जब आप इसे कंपेयर करोगे इसके साथ में, then you can see value of k will be two. Check करके देखो, तो k की वैल्यू टू आने का मतलब ये हुआ, ऑप्शन डी चेक करिए, यानी क्वेश्चन थ्री का ऑप्शन डी ठीक हो गया। ठीक है बेटा, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को लेते हैं। क्वेश्चन फोर ये रहा, इसमें क्या बोला हुआ है, if A and B are two matrices such that A plus B is defined. तो आपको यहां पर अप्रोप्रिएट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। कंसेप्ट क्या है, जब हम दो मैट्राइसेस को ऐड करते हैं या फिर उनका डिफरेंस निकालते हैं तो दोनों मैट्रिक्स का ऑर्डर सेम होना चाहिए। ठीक है, तो यहां पर एक बार ऑप्शंस को चेक करो, कौन से वाला ऑप्शन ठीक हो जाएगा। A and B can be any matrix, ये तो ठीक नहीं है। ऑप्शन बी में है A and B are square matrices not necessarily of same order, ये भी गड़बड़ हो गई। ऑप्शन सी में है number of columns in A is equal to number of rows in B, ये भी सही नहीं है। A and B must be of same order, तो यही कंसेप्ट मैं आपको बता रहा था अभी, यानी क्वेश्चन फोर्थ का ऑप्शन डी ठीक हो जाएगा। ठीक है बेटा, अब आगे चलते हैं क्वेश्चन फाइव की तरफ। इसमें क्या है, आपके पास एक मैट्रिक्स ए दिया हुआ है और आपको बताना है कि ये किस टाइप का मैट्रिक्स है। स्केलर मैट्रिक्स तो बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि स्केलर मैट्रिक्स में डायगोनल के एलिमेंट्स सेम होते हैं, नॉन डायगोनल के एलिमेंट्स जीरो होते हैं।
ऐसे ही डायगोनल मैट्रिक्स भी नहीं होगा क्योंकि उसमें नॉन डायगोनल के एलिमेंट्स जीरो होते हैं, ठीक है ना। यूनिट मैट्रिक्स ये है भी नहीं क्योंकि यूनिट मैट्रिक्स में आपके डायगोनल के एलिमेंट्स वन होते हैं, नॉन डायगोनल के एलिमेंट्स जीरो होते हैं। लेकिन ये स्क्वायर मैट्रिक्स है क्योंकि इसमें number of rows and number of columns आपको सेम दिख रहे होंगे, तो मतलब इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन फाइव के लिए ऑप्शन डी ठीक हो जाएगा। एक बार देखो ध्यान से, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी दिया हुआ है, आपको ए माइनस बी निकालना है, यानी मैट्रिक्स ए में से मैट्रिक्स बी को सब्ट्रैक्ट करना है। डायरेक्टली करना शुरू कर दो बेटा, अच्छा ही रहेगा। इसमें से इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो sine square of angle, angle है एक्स पाई, और ये positive cos square of x pi हो जाएगा, मतलब ये वन हो जाएगा। समझे कौन सा फॉर्मूला? क्लास टेंथ का ये वाला formula, sine square theta plus cos square theta is equal to one, ठीक है। और क्योंकि यहां पर मैट्रिक्स ए माइनस बी कर रहे हो तो ये पॉजिटिव हो जाएगा और वो फॉर्मूला लगेगा, थीटा का मतलब एंगल है एक्स पाई। अगला एलिमेंट यहां पर जीरो हो जाएगा, नेक्स्ट एलिमेंट यहां पर जीरो हो जाएगा। इस वाले में cosecant square theta minus cotangent square theta, मतलब ये भी वन हो जाएगा। क्लास टेंथ का फॉर्मूला है ये भी। तो ये आपका एक यूनिट मैट्रिक्स आ गया, यानी ऑप्शन ए चेक करिए, ऑप्शन ए सही हो जाएगा क्वेश्चन सिक्स के लिए। ठीक है बेटा, ध्यान से देख लो, मेरी बात समझ आई कि नहीं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन सेवन में क्या बोला हुआ है, यहां पर मैट्रिक्स ए और बी गिवन है और आपको ये इक्वेशन दे रखी है, आपको मैट्रिक्स सी निकालना है। तो मैट्रिक्स सी क्या बन जाएगा, three B minus four A, समझे। तो थ्री बी मतलब इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो सारे एलिमेंट थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएंगे, आपको क्या मिलेगा, ये सिक्स हो जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये हो जाएगा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, इसमें से minus four times of matrix A, ये रहा मैट्रिक्स ए, इसके सभी एलिमेंट को हम फोर से मल्टीप्लाई कर रहे होंगे तो ये आपका फोर होगा, फोर वन जा फोर, ये आपका एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन। अब यहां पर आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको मिलेगा सिक्स माइनस फोर यानी टू, नाइन माइनस एट यानी वन, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व यानी जीरो, फिफ्टीन माइनस सिक्सटीन यानी माइनस वन। एक बार ऑप्शन देखिए, two one two one zero minus one, इसको देखो, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए। ठीक है बेटा, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। क्वेश्चन एट और क्वेश्चन नाइन दोनों सेम टाइप के ही हैं। क्वेश्चन एट में हमें बोला हुआ है कि एक मैट्रिक्स है जिसमें थर्टीन एलिमेंट्स हैं, then the possible dimensions it can have. Dimension का मतलब हो गया ऑर्डर, समझे, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, कितने रो होंगे कितने कॉलम होंगे। तो जब एलिमेंट्स थर्टीन है तो एक मैट्रिक्स तो इस ऑर्डर का बनेगा और एक मैट्रिक्स इस ऑर्डर का बनेगा, मतलब यही दो पॉसिबल डायमेंशंस हो सकती हैं। यानी ऑप्शन ए को देखो, ये सही हो जाएगा। वैसे ऑप्शन डी को देखना, इसमें क्या लिखा हुआ है, इसको हमने मार्क क्यों नहीं किया, क्योंकि इसमें ओनली लिखा हुआ है ना, ठीक है। क्वेश्चन 9 को देखते हैं, ये भी सेम टाइप का ही है, थोड़ा सा डिफरेंस है लेकिन। If a matrix has 12 elements then how many different orders it can have, कितने अलग-अलग ऑर्डर के मैट्रिक्स बन सकते हैं, ठीक है। तो पहली बात तो यहां पर जो पॉसिबल ऑर्डर्स होंगे वो क्या होंगे, एक होगा वन बाई ट्वेल्व, एक होगा टू बाई सिक्स, एक होगा थ्री बाई फोर, एक होगा फोर बाई थ्री, फिर एक होगा सिक्स बाई टू और एक होगा ट्वेल्व बाई वन, ठीक है। तो ये बेसिकली आपके 6 डिफरेंट ऑर्डर्स के मैट्रिक्स बनेंगे, यानी ऑप्शन सी को चेक करिए, क्वेश्चन नाइन्थ का ऑप्शन सी हो गया। ध्यान रखना इस क्वेश्चन में ऑप्शन ए को मार्क नहीं करना है, क्योंकि इसने आपसे पॉसिबल ऑर्डर्स नहीं पूछे हैं, कितने ऑर्डर्स हो सकते हैं ये पूछे हैं, कितने अलग-अलग ऑर्डर्स के मैट्रिक्स बन सकते हैं ये पूछे हैं। तो 6 अलग-अलग ऑर्डर्स आपको दिख रही होंगी, ठीक है, नंबर ऑफ डिफरेंट ऑर्डर्स ये काउंट करने हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9 के बाद क्वेश्चन नंबर 10 पे चलते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर 10। इसमें क्या बोला हुआ है, how many matrices of order two by three are possible with each entry 0 और 1। यानी ऐसे कितने मैट्रिक्स बनेंगे जिसका ऑर्डर टू बाई थ्री होगा और जिसके एलिमेंट्स को हम फिल करेंगे 0 या 1 से। तो बेसिकली टू बाई थ्री मतलब दो रोज होंगी और 3 कॉलम्स होंगे। तो मतलब एक लोकेशन यहां पर आएगी, एक लोकेशन यहां पर, एक एलिमेंट के लोकेशन यहां पर, ऐसे इस तरीके से आपके एलिमेंट्स की लोकेशंस होंगी। ये टू बाई थ्री का आपका कोई मैट्रिक्स बन रहा होगा जिसमें आपको फिलिंग करनी है या तो 0 से या फिर 1 से, ठीक है बेटा। अब यहां पर हर पोजीशन ऑफ एलिमेंट के लिए हमें दो चॉइसेस मिलेंगी, मतलब यहां पर भी फिल करने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं, या तो हम 0 को फिल करेंगे या फिर 1 को फिल करेंगे। लाइकवाइज यहां पर भी हमें दो चॉइसेस मिली हैं, this position of element can also be filled in two different ways, same इसके लिए, सेम इसके लिए, सेम इसके लिए और सेम इसके लिए। यानी at each and every position of the element we have two different choices using which we can fill that position of the element. तो यहां पर परमुटेशन वाला सिंपल कंसेप्ट लग जाएगा, मतलब इसको फिल करेंगे दो अलग तरीके से, इसको फिल करेंगे दो अलग तरीके से। तो यहां पर टोटल ये कितने एलिमेंट्स हैं, टोटल कितनी पोजीशंस हैं, तो 6 पोजीशंस हैं और हर पोजीशन को फिल करने के लिए हमारे पास ओनली 2 चॉइसेस हैं। तो ये आप 2 को मल्टीप्लाई कर दो 6 टाइम्स, तो ये 2 की पावर 6 आ जाएगा। 2 की पावर 6 का मतलब हुआ ऑप्शन सी, यानी क्वेश्चन नंबर 10 के लिए ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक हो गया। ध्यान से देखिए, I hope you got it, ठीक है। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 को देखते हैं। क्वेश्चन 11 में क्या है बेटा, क्वेश्चन 11 में एक मैट्रिक्स ए दिया हुआ है और बोल रहा है कि अगर ये स्केलर मैट्रिक्स है तो आपको x की वैल्यू बतानी है। स्केलर मैट्रिक्स के नॉन डायगोनल एलिमेंट्स जीरो होते हैं, लेकिन डायगोनल एलिमेंट्स इक्वल होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं। तो यहां पर ये आपके डायगोनल के एलिमेंट्स हैं, ये आपके डायगोनल के एलिमेंट्स हैं, ठीक है, इनको हम इक्वेट कर देंगे। तो बेसिकली हम क्या करेंगे, five is equal to twenty five upon x is equal to x, ठीक है बेटा। तो पहले इन दोनों को लेके सॉल्व कर लो, यानी five is equal to twenty five upon x, तो x की वैल्यू 5 आ जाएगी, ठीक है। इन दोनों को लेके सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा x square equal to twenty five, जहां से x की वैल्यू आएगी प्लस माइनस फाइव। ऐसे ही पहला और तीसरा लेके सॉल्व करोगे तो वहां से भी x इक्वल टू फाइव आ जाएगा। कॉमन वैल्यू आपको यही दिख रही होगी 5। और वैसे भी माइनस फाइव लोगे ना तो यहां पर माइनस फाइव आप पुट करोगे तो फिर ये फर्स्ट वाले एलिमेंट के इक्वल तो होगा नहीं, तो गड़बड़ हो जाएगी, समझ गए आप। वैसे ये लॉजिक भी लगा सकते थे कि जब पहला एलिमेंट डायरेक्टली दिख रहा है तो लास्ट वाला एलिमेंट सिंपल एक्स है ना, दोनों इक्वल होने चाहिए, और तीसरा ऑटोमेटिकली ये जो बीच वाला एलिमेंट है ये ऑटोमेटिकली 5 हो जाएगा फिर एक्स की जगह 5 पुट करते ही। तो लॉजिकली आप सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पर ओनली 5, यानी ऑप्शन बी आप देख लो, क्वेश्चन इलेवेंथ का ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 ये रहा आपके पास। इसमें मैट्रिक्स ए दिया हुआ है और आपको ओमेगा की वैल्यू बतानी है सो that ये मैट्रिक्स ए आइडेंटिटी मैट्रिक्स के इक्वल हो जाए। अब आइडेंटिटी मैट्रिक्स का मतलब ये हुआ इस तरीके से, क्योंकि मैट्रिक्स ए का ऑर्डर टू बाई टू है तो हम यूनिट मैट्रिक्स यानी आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी ऑर्डर 2 का ही लेंगे। तो मैट्रिक्स ए को हम इसके इक्वल रख देंगे और अब एलिमेंट्स को हम कंपेयर करेंगे by equality of matrix concept. तो कॉस ओमेगा 1 लिखेंगे और ऐसे ही आपका साइन ओमेगा 0 आ जाएगा। ध्यान से सुनना, अपने ऑप्शंस को अगर आप देख रहे होंगे तो यहां पर आपके जो एंगल गिवन है वो जनरल फॉर्म में गिवन है, समझ रहे हो। तो यहां से आप ओमेगा के ऊपर जो कंडीशन निकालोगे वो होगी n, n will be any integer, ठीक है। और यहां से आपको ओमेगा पे जो कंडीशन मिलेगी वो ये मिलेगी two n pi where n is any integer. अब इन दोनों को हम कंबाइन करेंगे, ध्यान से सुनना, इसका मतलब क्या होता है, साइन थीटा की वैल्यू जीरो कब होती है, जब थीटा पाई का इंटीग्रल मल्टीपल हो, पहली बात। दूसरी बात, कॉस थीटा की वैल्यू 1 कब होती है, जब थीटा पाई का इवन इंटीग्रल मल्टीपल हो। अब जब इन दोनों को आप कंबाइन करेंगे ना, मतलब कॉमन लेंगे, तो आपको फाइनली क्या मिलेगा, आपको फाइनली मिलेगा two n pi where n is any integer. एक बार और मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, यहां पर आप n की डिफरेंट इंटीग्रल वैल्यू पुट करके देखो क्या मिलेगा, जीरो पाई मतलब जीरो लिख लो, ठीक है। फिर उसके बाद plus minus one pi, plus minus two pi, plus minus three pi, plus minus four pi, plus minus five pi, plus minus six pi and so on लिखते चलो। इसी तरीके से जब इसको आप चेक करोगे तो ये बनेगा जीरो पाई, मतलब जीरो हो गया। फिर इसके बाद आएगा प्लस माइनस टू पाई, फिर plus minus four pi, plus minus six pi, इस तरीके से। तो दोनों में कॉमन क्या दिखेगा, सिर्फ पाई के इवन इंटीग्रल मल्टीपल वाले एंगल कॉमन दिखेंगे। तो ओमेगा की वैल्यू आ चुकी है। ऑप्शन एक बार आप चेक करें, ऑप्शन सी को देखिए, यानी क्वेश्चन ट्वेल्थ का ऑप्शन सी ठीक हो गया। एक बार ध्यान से देखो, ठीक है बेटा। क्वेश्चन थर्टीन को देखते हैं। क्वेश्चन थर्टीन में क्या है, क्वेश्चन थर्टीन ये रहा बेटा। इसमें आपको x और y की वैल्यू बतानी है और ये जो आपको इक्वेशन दे रखी है ना, इसको बेसिकली सिंप्लीफाई करना होगा। सबसे पहले हम इसे लिख सकते हैं x square minus three x L H S में, ये y square minus six y, और इसे हम आर एच एस वाले मैट्रिक्स के इक्वल रख के बैठे हैं। एलिमेंट्स कंपेयर करेंगे, यानी x square minus three x equal to minus two लिखोगे तो ये plus two equal to zero आ जाएगा। ऐसे ही y square minus six y equal to nine लिखोगे तो ये minus nine equal to zero ऐसे आ जाएगा, ठीक है। अब इन दोनों को हमें सॉल्व करना होगा। यहां से आपका फैक्टर बन जाएगा x minus one x minus two, तो x की वैल्यू आपको मिल रही होगी एक तो वन और एक टू। अभी हम देखेंगे, ऑप्शंस को एनालाइज करेंगे, ठीक है। वैसे फिलहाल मुझे यह पता चल चुका है कि ऑप्शन बी तो होगा ही नहीं, क्योंकि इसमें x की एक वैल्यू माइनस टू दिख रही होगी, ठीक है। चलिए इसको भी सिंप्लीफाई करना होगा, डिस्क्रिमिनेंट वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। माइनस बी यानी सिक्स हो जाएगा, plus minus under root of b square यानी माइनस सिक्स का square, thirty six minus four a c मतलब प्लस का थर्टी सिक्स फिर से आ जाएगा, अंडर रूट लगाइए, अपॉन में two a, two into one, ये आपका सेवेंटी टू हो जाएगा। सेवेंटी टू का अंडर रूट मतलब सिक्स रूट टू हो जाएगा, तो six plus minus six root two upon में टू। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, हमें मिलेगा three plus minus three root two, ठीक है। तो एक बार ऑप्शंस चेक करिए कौन से वाला ऑप्शन ठीक होगा। तो अब यहां से अगर हम अपने ऑप्शंस को देखें, three plus minus three root two, यानी ऑप्शन ए सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, ठीक है बेटा। अब आगे चलते हैं, क्वेश्चन फोर्टीन को देखते हैं। यहाँ पर एक मैट्रिक्स ए दिया हुआ है और मैट्रिक्स ए को के से मल्टीप्लाई करके एक नया मैट्रिक्स दिया हुआ है।
आपको k raise to the power minus a निकालना है, मतलब सबसे पहले तो आपको k और a निकालना पड़ेगा। तो एक काम करते हैं, इस मैट्रिक्स में हम दोनों तरफ k से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये बनेगा 0, ये 3k, ये 2k and this will be minus five k, ठीक है। इसे आप इक्वेट करेंगे इस वाले मैट्रिक्स के साथ क्योंकि ये के ए के इक्वल है, सो that is 0, ये बनेगा आपका 4a, ये है आपका minus eight and this is five times b. तो एलिमेंट्स को यहाँ पर कंपेयर करेंगे, three k will be equal to four a, फिर आएगा two k is equal to minus eight. यहाँ पर ये बेसिकली बी है जिसकी मुझे जरूरत ही नहीं है, तो मैं उसको कंपेयर भी नहीं करूंगा। एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हो, ध्यान रखना। यहाँ से k की वैल्यू आ जाएगी माइनस फोर, ठीक है। k की वैल्यू को यहाँ पर आप जैसे ही पुट करेंगे माइनस फोर, तो a आपको मिल जाएगा माइनस थ्री, समझे। k की जगह माइनस फोर पुट करो, फोर कैंसिल होगा, a की वैल्यू माइनस थ्री आ जाएगी। अब आपको क्या करना है, k की पावर में माइनस ए, यानी माइनस फोर की पावर में माइनस ए, तो माइनस ए करोगे तो ये बेसिकली ये प्लस थ्री आ जाएगा। अब माइनस फोर की पावर में थ्री मतलब माइनस फोर को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर दो इसी के साथ में, तो ये माइनस का सिक्सटी फोर आपको देगा। माइनस का सिक्सटी फोर कहाँ पर है, it is there in option B, ठीक है, क्लियर टू you. अब आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ लेते हैं। इसमें क्या है, the values of x and y if this matrix is equal to this matrix, यानी अगेन इक्वालिटी ऑफ मैट्रिक्स वाला कंसेप्ट लग जाएगा बेटा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले टू एक्स प्लस वाई को इक्वेट करेंगे x प्लस थ्री के साथ। यहां से इसको सिंप्लीफाई भी कर लो, x की वैल्यू आ जाएगी थ्री माइनस वाई, समझे, साइड चेंज कर लिया। अब इसके बाद three y is equal to y square plus two, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। This will be y square minus three y plus two is equal to zero. आप यहाँ पर फैक्टर बना लो, y minus one, y minus two, all that is equal to zero. कहने का मतलब y की वैल्यू वन आ जाएगी और टू आ जाएगी। लेकिन अभी एक और इक्वेशन बनेगी y में, जब इस एलिमेंट को हम कंपेयर करेंगे इसके साथ, y square minus five y is equal to minus six, यहां से आपको मिलेगा y square minus five y plus six, now that is equal to zero. Factor बनेगा y minus three into y minus two, now that is equal to zero. तो आपको y की वैल्यू मिलेगी टू एंड थ्री। अब बेसिकली यहां पर y की वैल्यू आपको दिख रही होगी टू और यहां भी y की वैल्यू आपको दिख रही होगी टू। इसके अलावा y की जो वैल्यू आ रही है वन एंड थ्री, ये कॉमन नहीं है, मतलब y की फाइनल वैल्यू हम टू लेंगे।
एक बात तो ये, दूसरी बात y के जो डिफरेंट वैल्यूज आपको दिख रही है ना, एक वन है, एक टू है और एक थ्री भी है, इनको आप यहाँ पर पुट करके चेक करके देखिए आपको एलएचएस वाला मैट्रिक्स और आरएचएस वाला मैट्रिक्स सेम कब मिलेगा, y की किस वैल्यू के लिए मिलेगा, तो आपको पता चल जाएगा कि y की वैल्यू हम सिर्फ टू ले सकते हैं। ठीक है, y की वैल्यू टू लेंगे, इसको यहाँ पुट करोगे तो आपको x की वैल्यू मिलेगी थ्री माइनस टू यानी वन, तो x की जगह वन और y की जगह टू कौन से ऑप्शन में है एक बार एनालाइज करो। ऑप्शन डी आपको दिख रहा होगा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ का ऑप्शन डी ये वाला। ठीक है, so this is question fifteenth done. आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को लेते हैं। अब ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसमें जो कंसेप्ट है ना, अभी दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें किसी बच्चे का डाउट मैंने लिया था, उसमें मैंने डायगोनल मैट्रिक्स का कंसेप्ट और स्केलर मैट्रिक्स का कंसेप्ट बड़े आराम से समझाया था और क्वेश्चन भी सॉल्व किए थे। चलिए इसको देखते हैं, इसमें क्या है। For what values of x, x की वैल्यू बतानी है ताकि ये जो मैट्रिक्स है ना ये डायगोनल मैट्रिक्स बन जाए। अब डायगोनल मैट्रिक्स के नॉन डायगोनल के एलिमेंट्स जीरो होते हैं, ठीक है, और डायगोनल के एलिमेंट्स क्या होंगे, कुछ भी हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ नॉन डायगोनल के एलिमेंट्स के बारे में बात की जाती है डायगोनल मैट्रिक्स के डेफिनेशन में कि नॉन डायगोनल के एलिमेंट्स पक्का जीरो होंगे। ठीक है बेटा, तो इसे जीरो के इक्वल रखोगे यानी y minus x equal to zero, तो यहां से आपको x इक्वल टू वाई मिल जाएगा। ठीक है, फिर इसको देखो, ये भी नॉन डायगोनल एलिमेंट है, ये भी जीरो के इक्वल हो जाएगा। यहां पर x की जगह पे y रखोगे या y की जगह पे x रखोगे, अब ये डिसाइड करने के लिए आप पहले यहां देखो, आपको x की वैल्यू निकालनी है, इसलिए आप इस कंडीशन में से y की जगह पे x यहां पुट कर दो, तो ये बन जाएगा x plus x that is two x minus six is equal to zero. Solve कर लो, x की वैल्यू थ्री आ जाएगी। X की वैल्यू थ्री यानी ऑप्शन सी चेक करो बेटा, क्वेश्चन सिक्सटींथ का ऑप्शन सी डन हो गया। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ की तरफ। सिंपल सा क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए कैसे होगा। इसमें आपको मैट्रिक्स ए दिया हुआ है, आपको मैट्रिक्स एक्स निकालना है so that A plus x unit matrix हो जाए। ए प्लस एक्स अगर यूनिट मैट्रिक्स होगा तो यहां से मैट्रिक्स एक्स की वैल्यू आएगी इस तरीके से। ठीक है बेटा, ये रहा मैट्रिक्स ए और यूनिट मैट्रिक्स तो हम आराम से लिख लेंगे, ऑर्डर थ्री का ही लिखना पड़ेगा। ये आपका यूनिट मैट्रिक्स हमने लिख लिया। इसमें से मैट्रिक्स ए को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। मैट्रिक्स ए यानी one two minus one, first row के elements, then we have three four seven, then we have five one six. अब आप इसको सब्ट्रैक्ट करो या फिर डायरेक्टली ऑप्शंस को आप चेक करना शुरू करो। वन माइनस वन सबसे पहले जीरो आएगा, इनफैक्ट सभी ऑप्शंस में पहली पोजीशन पे जीरो ही दिख रहा है। फिर है माइनस टू, अब माइनस टू मुझे सिर्फ यहां पर दिख रहा है, है ना, जीरो माइनस टू, तो यहाँ माइनस टू आएगा और किसी ऑप्शन में माइनस टू नहीं है, मतलब मैं आगे कंप्लीट करूंगा ही नहीं, सीधा ऑप्शन ए को मार्क कर दूंगा। वैसे आप प्रॉपरली सब्ट्रैक्ट करके देख लो ऑप्शन ए के सारे एलिमेंट्स आपको मिल रहे हैं या नहीं। ठीक है बेटा, मिलने तो चाहिए, बाकी आप चेक कर लेना, मुझे कमेंट करके बताना अगर नहीं मिलेंगे तो। सेवनटीन्थ हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर एटीन्थ में देखते हैं क्या है। अब क्वेश्चन नंबर एटीन्थ को देखते हैं, इसमें क्या है, ये जो मैट्रिक्स है this is a scalar matrix, तो आपको x raise to the power y की वैल्यू निकालनी है। तो यहां पर y नॉन डायगोनल एलिमेंट है, मतलब जीरो होगा, x डायगोनल एलिमेंट है और स्केलर मैट्रिक्स में डायगोनल एलिमेंट्स सेम होते हैं। यहां पर आपको डायगोनल एलिमेंट्स दिख रहे होंगे, मतलब x की वैल्यू फोर हो जाएगी। अब यहां पर x raise to the power y मतलब क्या हो जाएगा बेटा, ये four raise to the power zero, जिसका मतलब हो गया वन। ऑप्शन सी चेक करो, क्वेश्चन नंबर एटीन्थ का ऑप्शन सी सही हो गया। ध्यान से देखिए मेरी बात समझ आई कि नहीं। अब क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ को देखते हैं, आपको m की वैल्यू बतानी है। For what value of m this matrix is a diagonal matrix. अब डायगोनल मैट्रिक्स में डायगोनल के एलिमेंट्स कुछ भी हो सकते हैं, नॉन डायगोनल एलिमेंट पक्का जीरो होने चाहिए। ठीक है, अब यहां पर जरा इस एलिमेंट को देखो, ये तो नॉन डायगोनल एलिमेंट है ना, लेकिन ये जीरो तो नहीं है, मतलब m की कोई भी वैल्यू पुट कर दो ये डायगोनल मैट्रिक्स बनेगा ही नहीं। तो अपने ऑप्शंस को देखिए कौन से वाला ऑप्शन ठीक हो जाएगा। मैंने बोला m की कोई सी भी वैल्यू पुट कर दो, ये कभी भी डायगोनल मैट्रिक्स नहीं बनेगा। तो यहां पर ऑप्शन डी को देखिए, नो वैल्यू ऑफ m। ठीक है बेटा, क्वेश्चन नाइनटीन्थ का ऑप्शन डी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में क्या बोला हुआ है, for the matrix, given matrix आपके सामने है, number of rows and number of columns को m एंड n से रिस्पेक्टिवली डिनोट किया गया है, आपको इसकी वैल्यू बतानी है। तो सबसे पहले इस मैट्रिक्स का ऑर्डर लिखो, ऑर्डर आएगा टू बाई थ्री, दो रोज हैं और तीन कॉलम्स हैं, तो m की वैल्यू क्या आ गई बेटा और n की वैल्यू क्या आ गई, ठीक है, डन। तो m प्लस एन यानी two plus three that is five, raise to the power m, m मतलब टू, तो ये फाइव स्क्वायर यानी ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ऑप्शन डी चेक करो, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के लिए ऑप्शन डी ठीक हो जाएगा। ठीक है बेटा, ध्यान से देख लो।
क्वेश्चन नंबर 21 लेते हैं। मैट्रिक्स ए गिवन है और इसके एलिमेंट्स को ए आई जे से रिप्रेजेंट किया गया है। आपको इनकी वैल्यूज निकालनी है। डायरेक्ट क्वेश्चन है, A one two first row second column का एलिमेंट कौन सा है, तो सेवन, ठीक है, ये रहा seven minus A three one third row first column का element, third row first column का एलिमेंट यानी एट प्लस ए टू वन यानी second row first column that is three. अब इसको सॉल्व कर लो, सेवन प्लस थ्री यानी टेन माइनस एट यानी टू। ऑप्शन चेक करो कौन से वाला ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन के लिए। ऑप्शन बी ये रहा, ट्वेंटी वन का ऑप्शन बी ठीक हो गया, ठीक है बेटा। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में मैट्रिक्स ए दिया हुआ है और ये यूनिट मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर थ्री है, तो आपको x माइनस वाई बताना है। अगर ये यूनिट मैट्रिक्स है तो इसमें नॉन डायगोनल के एलिमेंट्स जीरो होने चाहिए, मतलब x की वैल्यू तो जीरो हो गई, ठीक है, और डायगोनल के एलिमेंट्स बिल्कुल सेम होने चाहिए, इनफैक्ट वो वन के इक्वल होने चाहिए। तो यहां पर डायगोनल का एलिमेंट ये आपको दिख रहा होगा y, ये पक्का वन होना चाहिए। तो आपको निकालना क्या है, x माइनस वाई यानी zero minus one that is minus one. अब माइनस वन कहां पर है बेटा, ऑप्शन सी को चेक करिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का ऑप्शन सी ठीक हो जाएगा, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड में क्या है, क्वेश्चन ट्वेंटी थर्ड आपके सामने है बेटा, सॉल्व करो क्या आंसर आएगा इसका। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड में हमें इक्वेशन दे रखी है three A plus B is equal to this matrix, matrix A given है, मैट्रिक्स बी फाइंड करना है। तो कैसे करेंगे, matrix B will be equal to five one three four minus three times matrix A, इसके एलिमेंट्स को थ्री से मल्टीप्लाई करके माइनस करेंगे हम, तो ये बनेगा माइनस थ्री, ये सिक्स, ये आपका एटीन और ये जीरो, दिस इज सिक्स, ठीक है। सॉल्व कर लेते हैं तो फाइव माइनस ऑफ माइनस थ्री यानी एट हो जाएगा, वन माइनस सिक्स यानी माइनस फाइव, थ्री माइनस एटीन यानी माइनस फिफ्टीन, फोर माइनस जीरो यानी सिर्फ फोर आएगा। ऑप्शन चेक करिए, eight minus five minus fifteen and four, ठीक है, ऑप्शन ए सही हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड के लिए, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर लेते हैं। A plus B is equal to this matrix and A minus two B, तो दो इक्वेशन दे रखी हैं बेसिकली, आपको मैट्रिक्स ए की वैल्यू निकालनी है। इसमें आप दोनों तरफ टू से मल्टीप्लाई करो तो ये बनेगा two A plus two B. अब मैं ये इसलिए कर रहा हूं क्योंकि यहां पर मैट्रिक्स बी के साथ में आपको टू दिख रहा होगा, मैं दोनों इक्वेशंस को इसके बाद ऐड करने वाला हूं, जो यहां पर रिजल्टेंट इक्वेशन आएगा और ये इक्वेशन दोनों को ऐड कर देंगे तो मैट्रिक्स बी एलिमिनेट हो जाएगा, समझे।
हमें सिर्फ मैट्रिक्स ए निकालना है ना। यहाँ पर आपने टू से मल्टीप्लाई किया था तो आपको एलिमेंट्स ऐसे मिल जाएंगे। अब ये इक्वेशन आ गया, इसे आप सेकंड इक्वेशन बोल दो और इसे फर्स्ट इक्वेशन, दोनों को ऐड कर दो। मतलब फर्स्ट इक्वेशन में सेकंड इक्वेशन आप जैसे ही ऐड करेंगे आपको मिलेगा थ्री ए, मैट्रिक्स बी वाला तो एलिमिनेट हो जाएगा, चेक करो, और यहाँ पर हो जाएगा टू माइनस वन यानी वन, ये आपका वन, ये टू और ये वन। आपको सिर्फ मैट्रिक्स ए निकालना है, मतलब अब दोनों तरफ आपको थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये वन बाई थ्री, ये वन बाई थ्री, ये टू बाई थ्री और ये वन बाई थ्री। आप क्योंकि एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हो तो ये सब स्टेप लिखने की जरूरत भी नहीं है, आप यहां से डायरेक्टली सोच सकते हो कि one by three, one by three, two by three, one by three कहां पर आएगा। तो ऑप्शंस देख लो एक बार, ऑप्शन ए में ही ऐसा दिख रहा है मुझे, तो ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन ए हो गया। बाकी ऑप्शंस को भी एनालाइज कर लो, नन ऑफ दीज को मार्क मत कर देना, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ ये रहा। इसमें हमें मैट्रिक्स ए दिया हुआ है, डायगोनल मैट्रिक्स है ये, और मैट्रिक्स बी ये भी डायगोनल मैट्रिक्स है। आपको निकालना है three times matrix A plus B. तो थ्री ए प्लस बी, तो बेसिकली ये क्या हो जाएगा, डायगोनल के एलिमेंट्स मैट्रिक्स ए में थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएंगे, यानी ये हो जाएगा थ्री और ये सिक्स। मैट्रिक्स बी वाला तो सेम ही रहेगा, मतलब उसके डायगोनल के एलिमेंट्स में हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे, नॉन डायगोनल के एलिमेंट्स तो वैसे भी जीरो ही होंगे ना, डायगोनल मैट्रिक्स की बात हो रही है ना बेटा। तो ये आ जाएगा थ्री प्लस थ्री यानी सिक्स एंड सिक्स माइनस सिक्स यानी जीरो। अब ऐसा आप चेक करो कहाँ पर है, ऑप्शन ए में ही दिख रहा है मुझे तो ऐसा। ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन ए सही हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स को देखिए, this is based on concept. क्या है कंसेप्ट बेटा, पढ़ के देखो। Which of the following is additive identity for the matrix addition? मतलब किसी भी मैट्रिक्स ए में या कोई भी मैट्रिक्स हो, उसमें हम ऐसा कौन सा मैट्रिक्स ऐड करें ताकि मैट्रिक्स ए बिल्कुल सेम रहे, अपनी आइडेंटिटी को लूज ना करे। तो यहां पर हम अगर नल मैट्रिक्स को ऐड करेंगे तो matrix A plus null matrix will be equal to same matrix A. इसे आप इस सीक्वेंस में भी लिख सकते हो, null matrix plus matrix A, ठीक है। तो बेसिकली यहां पर which of the following is additive identity for the matrix addition, तो एनी नल मैट्रिक्स तो नहीं कह सकते, null matrix of same order, ठीक है। जो मैट्रिक्स ए का ऑर्डर है वही नल मैट्रिक्स का भी ऑर्डर होना चाहिए, यानी ट्वेंटी सिक्स के लिए ऑप्शन डी सही हो जाएगा, चेक करिए, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की तरफ।
27 में क्या बोला हुआ है, a null matrix whose all elements are zero is always a square matrix, ऐसा जरूरी नहीं है, नल मैट्रिक्स किसी भी ऑर्डर का हो सकता है। ऑलवेज अ कॉलम वेक्टर, ये वेक्टर ही लिखा हुआ है, कॉलम मैट्रिक्स को हम कॉलम वेक्टर भी बोलते हैं, रो मैट्रिक्स को हम रो वेक्टर भी बोलते हैं, ठीक है। लेकिन ऑप्शन बी भी यहाँ पर हम नहीं कह सकते। ऑलवेज अ डायगोनल मैट्रिक्स, ये भी जरूरी नहीं है क्योंकि फिर ये तो, अ, स्क्वायर मैट्रिक्स वाला ही केस हो गया ना। Not necessary to be a square matrix, ये बात सही है। नल मैट्रिक्स का ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, ये वन बाई वन का भी हो सकता है, वन बाई टू का भी हो सकता है, वन बाई थ्री का भी हो सकता है, टू बाई टू का भी हो सकता है, थ्री बाई थ्री का भी हो सकता है, थ्री बाई टू का भी हो सकता है, किसी भी ऑर्डर का नल मैट्रिक्स हो सकता है। बस एक ही कंडीशन होती है कि इसके सारे एलिमेंट जीरो होने चाहिए, ठीक है बेटा। तो क्वेश्चन नंबर 27 हो गया। क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ चलते हैं। Now we have question number 28। इस मैट्रिक्स पी के लिए आपको माइनस पी बाई टू निकालना है, यानी सभी एलिमेंट्स में आप माइनस वन बाई टू मल्टीप्लाई कर दो। दिख रहा होगा आपको, तो सभी एलिमेंट में माइनस वन बाई टू, मतलब पहला एलिमेंट माइनस थ्री हो जाना चाहिए, तो ये तो है ही नहीं, यानी ऑप्शन ए गया। माइनस थ्री यहाँ पर है और माइनस थ्री यहाँ पर है, ऑप्शन डी भी नहीं हो सकता। बी और सी में से ही कोई एक सही होगा, ठीक है। इसको देखोगे तो माइनस फोर बिल्कुल ठीक है, दोनों में मैच कर रहा है, यानी अभी भी हमें क्लैरिटी नहीं है। इसमें हम करेंगे तो माइनस टू, यहाँ ही माइनस टू है, यहाँ पर ये फाइव बिल्कुल ठीक है, यहाँ पर आपका बनेगा ये वन और ये माइनस ट्वेल्व, और यहाँ पर ये गड़बड़ हो चुकी है, यानी ऑप्शन सी गया, ऑप्शन बी ही सही होगा। क्वेश्चन ट्वेंटी एट का ऑप्शन बी सही हो गया, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन लेते हैं। ट्वेंटी नाइन्थ में क्या है, ऑर्डर ऑफ दिस मैट्रिक्स, एक मैट्रिक्स दिया हुआ है, इसका ऑर्डर बताना है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। यहां पर आपको थ्री रोज दिख रही होंगी और कॉलम्स कितने हैं तो फोर, तो थ्री बाई फोर यानी ऑप्शन बी चेक करिए, ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन बी सही हो गया, ठीक है बेटा। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखो, क्वेश्चन नंबर थर्टी में क्या बोला हुआ है, how many non diagonal matrices of order three can be formed with each entry zero और वन। नॉन डायगोनल मैट्रिक्स पूछा हुआ है। तो सबसे पहले तो ये आपको समझना होगा कि डायगोनल मैट्रिक्स की जब बात हो रही है तो स्क्वायर मैट्रिक्स की बात हो रही है, ठीक है। आगे बता भी रखा है ऑर्डर थ्री, ठीक है। अब ऑर्डर थ्री के स्क्वायर मैट्रिक्स कितने बनेंगे, ये आपके एलिमेंट्स की पोजीशंस हो गई, ठीक है। टोटल नाइन एलिमेंट्स होंगे जिनको फिल करने के लिए हमारे पास दो चॉइसेस हैं, मतलब total number of square matrix कितने बनेंगे, नंबर ऑफ स्क्वायर मैट्राइसेस कितने बनेंगे बेटा।
ये बनेंगे two raise to the power nine. ठीक है, अब इसमें डायगोनल मैट्रिक्स कितने बनेंगे ये भी हमें पता करना होगा, नंबर ऑफ डायगोनल मैट्रिसेस। तो डायगोनल मैट्रिक्स में सिंपल सी बात है कि ये जो नॉन डायगोनल पोजीशंस है ना, यहां पर तो पक्का जीरो होने चाहिए, लेकिन जो डायगोनल पोजीशन है यहां पर क्या होगा इसके बारे में कुछ बात नहीं करता। ठीक है, तो ये जो बॉक्स मैंने बनाए हैं यहां पर ही आपको फिल करना होगा। क्या? तो कुछ भी, जो मैंने डॉट्स यहां पर दिखाया हुआ है वहां पक्का जीरो आएगा, डायगोनल मैट्रिक्स की बात कर रहा हूं, तो यहां तो पक्का जीरो आएगा, ये सारे एलिमेंट्स जीरो होंगे, लेकिन जो बॉक्स मैंने बनाया वहां पर हमें फिल करना होगा किसी भी रियल नंबर को, और हमारे पास सिर्फ दो चॉइसेस हैं, तो हर बॉक्स में फिलिंग करने के लिए हमें दो तरीके मिलेंगे, टू वेज मिलेंगे। सो टू इंटू टू इंटू टू, यानी ये हो जाएगा टू की पावर थ्री। समझे? आपको बताना था नॉन डायगोनल मैट्रिक्स कितने बनेंगे, तो आपका आंसर आएगा टू की पावर नाइन माइनस टू की पावर थ्री, ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड ट्वेल्व माइनस एट यानी पाँच सौ चार। ऑप्शन सी चेक करिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी का ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है बेटा, is that clear? Question thirty one को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में ये जो मैट्रिक्स दे रखा है, this is a symmetric matrix, तो आपको एम की वैल्यू निकालनी है। देखो सिमेट्रिक मैट्रिक्स में एक बात तो ये होती है कि मैट्रिक्स ए और उसका ट्रांसपोज बिल्कुल इक्वल होता है। ठीक है, तो या तो इसका ट्रांसपोज लेकर ए ट्रांसपोज निकालो और इस कंडीशन का यूज करो, फिर इक्वालिटी ऑफ मैट्रिक्स कंसेप्ट से आपको एम की वैल्यू मिलेगी। ठीक है, लेकिन लंबा हो जाएगा। आप इसे डायरेक्टली ऐसे भी कर सकते हो, किसी भी सिमेट्रिक मैट्रिक्स का अगर एलिमेंट ए आई जे है तो ये पक्का इस प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा। समझे? ये मैट्रिक्स ए की बात हो गई और ये ए ट्रांसपोज की बात हो गई, मतलब ये एलिमेंट मैट्रिक्स ए का है और ये एलिमेंट मैट्रिक्स ए के ट्रांसपोज का है, तो ये पक्का इक्वल होने चाहिए। ठीक है बेटा, तो अब यहां पर इसकी पोजीशन देखना, ये कहां है, this is there in second row third column, तो ये पक्का इक्वल होगा ए थ्री टू के। समझे? हम क्या करने वाले हैं, एम स्क्वायर माइनस सिक्स और A three two third row second column, third row second column, मतलब इसे थ्री से इक्वेट कर देंगे, एम स्क्वायर नाइन आ जाएगा, तो एम की वैल्यू आ जाएगी plus minus three. Option D देख लो, थर्टी वन का ऑप्शन डी सही हो गया। ठीक है बेटा, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की तरफ।
क्वेश्चन नंबर 32 में आपको मैट्रिक्स ए दिया हुआ है which is a square matrix, जिसका ऑर्डर क्या है मुझे कमेंट करके आप बताना, ठीक है। फिर आपको ये कंडीशन दे रखी है और आपसे इसकी वैल्यू पूछी गई है। इसमें सबसे पहले हम i plus a whole cube की वैल्यू निकालेंगे, i plus a whole cube, और यहां पर मैं directly a plus b whole cube का फॉर्मूला यूज कर लूंगा। अब ऐसा हम इसलिए कर सकते हैं क्योंकि ये दोनों इक्वल होंगे, यानी कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी यहां पर वैलिड होगी। आई यहां पर यूनिट मैट्रिक्स है, सेम ऑर्डर का है, ठीक है, और इनफैक्ट ये तो ए के भी इक्वल होगा, इसलिए यहां पर हम a plus b whole cube का फॉर्मूला यूज करेंगे। तो क्या बन जाएगा ये, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square. I cube तो आई ही रहेगा, ए क्यूब को सबसे पहले हम लिखेंगे ए स्क्वायर इंटू ए, ठीक है, और ए स्क्वायर की जगह पे आपके क्वेश्चन में पहले ही बताया हुआ है कि ए आएगा, तो ए इंटू ए यानी it is again a square, और ए स्क्वायर फिर से मैट्रिक्स ए बन जाएगा, समझे? यानी ए क्यूब की जगह पे फाइनली हमें मैट्रिक्स ए ही मिलेगा, तो यहां पर आप मैट्रिक्स ए डाल दो, प्लस थ्री आई स्क्वायर तो आई ही रहेगा, तो ये आई इंटू ए, इनफैक्ट इसको हम डायरेक्टली थ्री ए भी लिख सकते हैं, लिख लेंगे अगले स्टेप में। Three i a square, a square आपके क्वेश्चन में मैट्रिक्स ए के ही इक्वल दिया हुआ है, ठीक है। अब इन दोनों को ध्यान से देखना, ये भी थ्री ए है और ये भी थ्री ए है, समझे? I A is equal to A होगा, वहां बताया था मैंने। तो ये three a plus three a यानी सिक्स ए प्लस ए यानी सेवन ए, यानी ये हो गया आई प्लस सेवन ए, ठीक है। और ये सब किसके इक्वल है, this is equal to I plus a whole cube. अब इसे यहां लेकर आओ, seven a minus I plus a whole cube की वैल्यू क्या निकाली है तुमने, आई प्लस सेवन ए, तो ये रहा आई प्लस सेवन ए। जरा ब्रैकेट ओपन करो, सिंप्लीफाई करो, आपको मिलेगा माइनस आई। माइनस आई का मतलब ऑप्शन ए सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 32 के लिए। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 33 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 33 में मैट्रिक्स ए दिया हुआ है and it satisfy this condition, ठीक है। आपको x की वैल्यू बतानी है, तो मैट्रिक्स ए को इसके ट्रांसपोज के साथ मल्टीप्लाई करना होगा। ये रहा matrix A one two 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 one minus two minus two x minus one, और इसको हम इसी के ट्रांसपोज के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो मैं ट्रांसपोज ले लेता हूँ, रो वन के एलिमेंट्स को सी वन में भेज दिया, रो टू के एलिमेंट को सी टू में, एंड रो थ्री के एलिमेंट्स को सी थ्री में, ठीक है। तो सबसे पहले हम इन दोनों मैट्राइसेस को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फिर उसके बाद इसे हम 9 टाइम्स आई के इक्वल रखेंगे, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेशन शुरू करते हैं, वन इंटू वन प्लस टू टू ज़ा फोर प्लस टू टू ज़ा फोर यानी वन प्लस फोर प्लस फोर यानी नाइन आ जाएगा। फिर आपका ये two plus two four minus four यानी ज़ीरो। फिर इसके बाद यहाँ पर minus two plus two x minus two that is minus four plus two x, ठीक है। इनफैक्ट मुझे एक्स तो मिल चुका है, तो अब मैं बाकी मल्टीप्लिकेशन करूंगा ही नहीं, सीधा मैं नाइन आई के इक्वल रख लूंगा। तो यहाँ पर ये बन जाएगा नाइन जीरो जीरो। बाकी एलिमेंट्स भी लिखकर टाइम पास कर सकते हो, मैं नहीं करूंगा, मैं इसे डायरेक्टली इस एलिमेंट से कंपेयर कर दूंगा। तो minus four plus two x is equal to zero, यहाँ से सॉल्व कर लो, एक्स की वैल्यू आ जाएगी टू। टू का मतलब ऑप्शन चेक करिए, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन थर्टी थ्री का ऑप्शन बी सही हो गया। अगर आपने नोटिस किया हो, अगर आपने नोटिस किया हो तो मैंने इन दोनों मैट्राइसेस को पूरा मल्टीप्लाई किया भी नहीं है और नाइन इंटू आई के लिए मैंने सारे एलिमेंट्स भी नहीं लिखे हैं। जैसे ही मुझे एक्स मिला, बस मैंने इक्वालिटी ऑफ मैट्रिक्स वाला कंसेप्ट लगा दिया, क्योंकि ये एमसीक्यू क्वेश्चन है, ज़्यादा स्टेप्स दिखाने की क्या ज़रूरत है, स्टेप्स तो बिल्कुल यहाँ पर दिखाने की ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। इसमें क्या बोला हुआ है, matrix A is equal to, ये दो मैट्रिसेस का प्रोडक्ट आपको दिखाया हुआ है, तो आपको मैट्रिक्स ए का ऑर्डर बताना है। इसका ऑर्डर क्या है, इसका ऑर्डर है वन बाय थ्री, जो पहला मैट्रिक्स है, एक रो है और थ्री कॉलम्स हैं। इसका ऑर्डर क्या है, थ्री रोज हैं एंड सिंगल कॉलम है। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स आ रहा है दैट इज मैट्रिक्स ए, उसका ऑर्डर होगा वन बाय वन, समझे, वन बाय वन, यानी ऑप्शन सी को चेक करिए, क्वेश्चन थर्टी फोर का ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन पढ़ो और सीधा आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को देखते हैं, इसमें क्या है, ये भी कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है। ये जो मैट्रिक्स प्रोडक्ट आपको दिखाया गया है, दो मैट्राइसेस मल्टीप्लाई हो रही हैं, इसमें आपको प्री फैक्टर मैट्रिक्स की वैल्यू बतानी है। अब प्री फैक्टर मैट्रिक्स क्या होता है, जब आप ए इंटू बी लिख रहे होते हैं तो इसमें पहला मैट्रिक्स कौन सा है, लेफ्ट साइड से पहला मैट्रिक्स, तो मैट्रिक्स ए है, इसे हम प्री फैक्टर मैट्रिक्स बोलते हैं। और मैट्रिक्स बी को क्या बोलते हैं, ये मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। चलिए, तो यहां पर पहला मैट्रिक्स यानी ये वाला मैट्रिक्स है, this is the pre factor matrix, तो ये आपको ऑप्शन डी में दिख रहा होगा। क्वेश्चन थर्टी फाइव का ऑप्शन डी सही हो गया, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में क्या बोला हुआ है, मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी गिवन है, बी इंटू ए इसके इक्वल है, तो आपको एलिमेंट बी टू वन बताना है, ठीक है। तो यहां पर मैट्रिक्स बी क्या है बेटा, this is two three four five minus nine eight और मैट्रिक्स ए क्या है? मैट्रिक्स ए है one minus two three minus four two and four, ठीक है। जब इन दोनों मैट्राइसेस को मल्टीप्लाई करेंगे तो जो नया मैट्रिक्स मिलेगा उसके एलिमेंट को बी आई जे से रिप्रेजेंट किया जा रहा है। अब यहां पर जो नया मैट्रिक्स मिलेगा उसका ऑर्डर क्या होगा? देखो इसका ऑर्डर क्या है, इसमें है 3 रोज एंड 2 कॉलम्स। इसका ऑर्डर क्या है, तो 2 रोज एंड 3 कॉलम्स, तो रिजल्टेंट मैट्रिक्स का ऑर्डर आएगा 3 बाई 3, ठीक है। तो अब यहां पर हमें जो एलिमेंट चाहिए वो चाहिए बी टू वन, ठीक है ना। बी टू वन मतलब second row first column, second row first column का एलिमेंट। तो सेकंड रो फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट मतलब यहां पर कहीं होगा, ये आपका फर्स्ट रो हो गया, ये आपका थर्ड रो हो गया, तो ये वाला एलिमेंट हमें चाहिए, दिस इज बी टू वन। तो सेकंड रो का एलिमेंट देखो यहां पर क्या है, दिख रहा है, और फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट क्या है। सिर्फ इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, आपका काम हो जाएगा। या तो पूरा मल्टीप्लाई करके लिखोगे, टाइम वेस्ट करोगे, आपकी मर्जी है। So 4 into one that is 4 plus 5 into minus four यानी माइनस ट्वेंटी, यानी आपका आ जाएगा माइनस सिक्सटीन। यही आपका बी टू वन बनेगा, आप चेक कर लो, minus sixteen is there in option A. समझे, बात क्लियर है? मैंने सिर्फ उस एलिमेंट की बात की जो इसने आपसे पूछा हुआ है, बाकी मल्टीप्लीकेशन करके सारे एलिमेंट्स लिखने की क्या जरूरत है। बी टू वन यानी सेकंड रो फर्स्ट कॉलम। अगर आपसे मैं पूछता यहां पर बी थ्री टू, तो आप क्या करते? थर्ड रो का एलिमेंट लेते पहले मैट्रिक्स में से और दूसरे में से सेकंड कॉलम को ले लेते हैं, बस काम हो जाता है आपका। एनीवे anyway, इसका आंसर क्या आएगा ये मुझे कमेंट करके बताना। चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 37 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 37 में आपको क्या बोला हुआ है, इन दोनों मैट्राइसेस को मल्टीप्लाई करके इसके इक्वल रखना होगा, फिर आपको इसकी वैल्यू बतानी है। अब यहाँ तो मल्टीप्लाई हमें करना ही पड़ेगा मेरे ख्याल में, तो ये बनेगा आपका two into M, two M minus X, ठीक है, फिर आएगा टू एन माइनस वाई, फिर आएगा one M plus zero X, छोड़ दो, फिर one N, one N plus zero Y, उसको भी छोड़ देंगे हम। फिर यहाँ से आपका आएगा minus three M, minus three M plus four X, फिर आपका आएगा minus three N plus four Y, और इसे हमें इससे कंपेयर करके एम एन एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, फिर उसके बाद यहाँ पर हम पुट कर देंगे। तो सबसे पहले एम की वैल्यू डायरेक्टली मिल रही है मुझे, एम की वैल्यू आ रही है 1, देख लो, इसे आप कंपेयर करेंगे ना, इस एलिमेंट को कंपेयर करेंगे इसके साथ। ऐसे ही एन की वैल्यू मिल जाएगी डायरेक्टली, एन की वैल्यू है माइनस टू, तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली पुट भी करता चल रहा हूँ, ठीक है। प्लस एक्स और वाई कैसे मिलेंगे, तो एक्स और वाई के लिए हमें थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा।
तो ये टू एम माइनस एक्स वाला जो एलिमेंट है ना, इसे हम इससे कंपेयर करेंगे, that is equal to minus one, ठीक है। इसमें हम m की वैल्यू पुट कर देंगे जो कि हमने अभी निकाली है, which is one. So two into one plus one is equal to x. Side change कर दिया है मैंने, मतलब x की वैल्यू आ गई है थ्री। तो यहाँ पर आपको x की वैल्यू मिल गई। अब y की वैल्यू के लिए आप इस एलिमेंट को देखिए, टू एन माइनस वाई, इसे हम इक्वेट करेंगे माइनस एट के साथ, ठीक है। यहां से y आ जाएगा टू इंटू एन, एन की वैल्यू हमने लिखी है माइनस टू, यहां पर देख लो और यहां भी देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये टू इंटू एन यानी माइनस टू प्लस में एट, ये आ जाएगा फोर। तो y की वैल्यू आ गई प्लस फोर। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, four plus three seven plus one eight minus two यानी सिक्स। सिक्स का मतलब ऑप्शन बी को चेक करिए, ये रहा आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का option B is absolutely correct, ठीक है बेटा। क्वेश्चन थर्टी एट को देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन थर्टी एट ये रहा बेटा, मैट्रिक्स ए गिवन है, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले ए स्क्वायर निकालो, यानी मैट्रिक्स ए को मैट्रिक्स ए के साथ ही मल्टीप्लाई करो। ये मैट्रिक्स ए हो गया, इसको इसी के साथ मल्टीप्लाई करना है। तो शुरू हो जाओ, क्या आएगा, जीरो इंटू जीरो खत्म, प्लस टू टू जा फोर, फिर zero into two plus two into zero गया, two into zero plus zero into two, और यहाँ पर टू टू जा फोर प्लस जीरो। इसे आप फोर इंटू यूनिट मैट्रिक्स लिख सकते हो। यूनिट मैट्रिक्स का ऑर्डर टू आएगा क्योंकि मैट्रिक्स ए का ऑर्डर भी टू है। अब आपको निकालना है matrix A to the power four, इसे हम लिखेंगे A square into A square, और हमने ए स्क्वायर निकाला हुआ है फोर आई, तो ये हो जाएगा sixteen into I square. I square का मतलब हो गया simply I. Sixteen I option C में चेक करिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का ऑप्शन सी हो गया, ठीक है बेटा। अब आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन ये रहा, यहां पर मैट्रिक्स ए के ट्रांसपोज का ऑर्डर दे रखा है, आपसे मैट्रिक्स ए का ऑर्डर पूछा हुआ है। देखो कंसेप्ट बता देता हूं, अगर कोई भी मैट्रिक्स ए है जिसका ऑर्डर आपको दे रखा है एम बाई एन, तो इसका ट्रांसपोज जब हम लेते हैं ना, तो ट्रांसपोज से जो मैट्रिक्स आता है उसका ऑर्डर हो जाता है एन बाई एम, समझे। अब यहां पर आपको ए ट्रांसपोज का ऑर्डर दे रखा है थ्री बाई फाइव, तो मैट्रिक्स ए का ऑर्डर बन जाएगा, तो मैट्रिक्स ए का ऑर्डर हो जाएगा फाइव बाई थ्री। अब ये इसलिए होगा क्योंकि जब आप मैट्रिक्स ए का ट्रांसपोज लेते हैं और फिर से इसका ट्रांसपोज लेते हैं तो आपको अगेन मैट्रिक्स ए वापस मिल जाता है, समझे। तो यहाँ पर एक तो ऑर्डर वाला कंसेप्ट और एक ट्रांसपोज वाला कंसेप्ट लगेगा। तो फाइव बाई थ्री ऑप्शन डी में आपको दिख रहा होगा, थर्टी नाइन्थ का ऑप्शन डी ये रहा बेटा फाइव बाई थ्री, ठीक है। तो ये हो गया आपका। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी को देखते हैं। क्वेश्चन फोर्टी में क्या है, यहां पर मैट्रिक्स ए आपको दे रखा है, थीटा के ऊपर इंटरवल है और मैट्रिक्स ए इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा तो आपको फोर टाइम्स एंगल थीटा इसकी वैल्यू निकालनी है। तो मैट्रिक्स ए आपके पास है, दैट इज कॉस थीटा, ये आपका sine theta, this is minus sine theta, this is cos theta. इसमें हम इसका ट्रांसपोज ऐड करेंगे तो ट्रांसपोज वाला मैट्रिक्स ऐसे आ जाएगा, ये आपका है minus sine theta, this is cos theta. Now all that will be equal to root two times unit matrix. ठीक है, एलएचएस में सिंप्लीफाई करोगे, this will be two times cos theta और यहाँ पर zero, this will be zero and this will be two times cos theta. Unit matrix की वैल्यू पुट करके रूट टू को अंदर मल्टीप्लाई करोगे, then you will be getting like this. अब इक्वालिटी ऑफ मैट्रिक्स वाला कंसेप्ट लगेगा, यानी टू टाइम्स कॉस थीटा को हम कंपेयर करेंगे रूट टू के साथ, तो यहाँ से कॉस थीटा आएगा root two upon two, that is one by root two, मतलब थीटा आ जाएगा पाई अपॉन फोर। तो यहाँ से आप देखो फोर थीटा की वैल्यू क्या आएगी, four theta will be equal to pi. ठीक है, अब पाई का मतलब ऑप्शन ए को देखो, ऑप्शन ए सही हो जाएगा क्वेश्चन फोर्टी के लिए। ठीक है, now let's move to question number forty one. बड़ा भयानक सा मैट्रिक्स दे रखा है and that is equal to P plus Q, where P is symmetric and Q is skew symmetric matrix. तो आपको मैट्रिक्स क्यू बताना है। अगर matrix Q skew symmetric matrix है तो उसके डायगोनल के एलिमेंट्स पक्का जीरो होंगे। तो यहां पर ऑप्शन सी और ऑप्शन डी को आप ओवर रूल कर सकते हो, क्योंकि इनमें डायगोनल के एलिमेंट्स जीरो नहीं हैं। आपके पास ऑप्शन ए और ऑप्शन बी का चॉइस बचा हुआ है, लेकिन क्योंकि matrix Q skew symmetric matrix है तो हम बाकी एलिमेंट्स को भी तो चेक करेंगे। रो वन के एलिमेंट्स देखो ऑप्शन ए में क्या है, उसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करने के बाद क्या सी वन के एलिमेंट्स आ रहे हैं, तो नहीं आ रहे। कहने का मतलब ऑप्शन ए भी गया। आप ट्रांसपोज लेकर देख सकते हो, लेंदी मेथड है। मैंने क्या बताया, रो वन के एलिमेंट लो, उसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करो, सी वन मिलना चाहिए। रो टू के एलिमेंट लो, माइनस वन से मल्टीप्लाई करो, सी टू मिलना चाहिए। रो थ्री के एलिमेंट लो, माइनस वन से मल्टीप्लाई करो, सी थ्री मिलना चाहिए। अगर ऐसा हो रहा होगा तभी तो given matrix skew symmetric matrix होगा। और दूसरी बात, डायगोनल के सारे एलिमेंट जीरो भी होने चाहिए, ठीक है ना। तो डायगोनल के एलिमेंट तो जीरो हैं, लेकिन जो मैंने माइनस वन से मल्टीप्लाई करने वाला काम बताया वो यहां पर वैलिड नहीं था। ऑप्शन बी बच गया, इसी को मार्क कर दो, यानी क्वेश्चन 41 का ऑप्शन बी हो गया। वैसे ऑप्शन बी में जो मैट्रिक्स है ये नल मैट्रिक्स है, तो क्या प्रॉब्लम है? नल मैट्रिक्स ऐसा मैट्रिक्स होता है जो कि सिमेट्रिक भी होता है और स्क्यू सिमेट्रिक भी होता है। क्या मैंने सही कहा? मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। जो स्टेटमेंट मैंने बोला क्या वो ट्रू था? क्या स्टेटमेंट बोला मैंने? A null matrix, if it is a square matrix, is always a symmetric and a skew symmetric matrix. क्या मैंने सही बोला है? मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ।
क्वेश्चन नंबर 42 आपके पास आ गया। इसमें मैट्रिक्स ए दिया हुआ है और मैट्रिक्स ए इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, तो हमें के की वैल्यू बतानी है। तो सबसे पहले तो मुझे यहाँ पर ए स्क्वायर निकालना पड़ेगा। ए स्क्वायर यानी मैट्रिक्स ए को मैट्रिक्स ए के साथ में ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मैट्रिक्स ए को मैट्रिक्स ए के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर प्लस वन यानी ये फाइव आएगा। चेक करिए, माइनस टू माइनस टू यानी ये आपका माइनस फोर बनेगा, माइनस टू माइनस टू यानी ये भी माइनस फोर बनेगा, ये आपका प्लस वन एंड फोर यानी फाइव। ये तो मैट्रिक्स ए स्क्वायर आ गया। अब इसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे यानी four A that is eight, four से मल्टीप्लाई करो सारे एलिमेंट्स को, minus four minus four eight, minus A square, ये रहा आपका ए स्क्वायर वाला मैट्रिक्स। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करते हैं, क्या आएगा बेटा ये, this will be equal to eight minus five, eight minus five यानी थ्री, माइनस फोर प्लस फोर यानी जीरो हो जाएगा, माइनस फोर प्लस फोर यानी ये भी जीरो होगा, एट माइनस फाइव यानी three, and now that is equal to K I. तो के आई मतलब के को यूनिट मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करना है, तो डायगोनल के सारे एलिमेंट मतलब के से मल्टीप्लाई हो जाएंगे, नॉन डायगोनल वाले तो जीरो ही रहेंगे। ऑर्डर टू बाई टू का ही लेना होगा। ठीक है, अब यहां से आप कंपेयर करेंगे तो के की वैल्यू आपको मिल जाएगी, K is equal to three. Option C को चेक करिए, क्वेश्चन 42 का ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है बेटा, क्वेश्चन 43 की तरफ चलते हैं। Matrix A matrix B given है such that A into B is equal to two I, तो आपको मैट्रिक्स ए का इनवर्स निकालना है। देखो यहां पर कंसेप्ट क्या लग जाएगा, सुन लो ध्यान से। अगर P into Q is equal to I है या Q into P ये भी I के इक्वल है, तो बेसिकली यहां पर P इनवर्स Q होता है एंड Q इनवर्स P होता है। ठीक है, आपके पास ये दिया हुआ है, यहां से मुझे मैट्रिक्स A का इनवर्स चाहिए, तो matrix A into half of B ऐसे लिखो, now that is equal to I. ये हाफ कहां से आया, आर एच एस में आई के साथ में टू मल्टीप्लाई था, उसको मैट्रिक्स बी के पास में ऐसे भेज दिया। अब मैट्रिक्स ए के साथ में जो भी मल्टीप्लाई है ना, वही तो मैट्रिक्स ए का इनवर्स है, यानी ए इनवर्स क्या आ गया, ए इनवर्स आ गया half of matrix B. Matrix B आपके क्वेश्चन में है, ये रहा आपका मैट्रिक्स बी। आप इसे सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, मतलब ये तो वन हो जाएगा, this will be minus three by two, this will be zero by two यानी zero, and this will be half. Options को चेक करिए कहाँ पर है ऐसा। इनफैक्ट मैंने सिंप्लीफाई तो फ्री में कर दिया, सिंप्लीफाई करने की जरूरत ही नहीं थी। Half of matrix B, half of matrix B, ये ठीक है, यानी ऑप्शन डी सही हो जाएगा क्वेश्चन फोर्टी थर्ड के लिए। चेक करो, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन 44 को देखते हैं। क्वेश्चन 44 में क्या है, कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। ए और बी आपके इन्वर्टिबल मैट्राइसेस हैं जिनका ऑर्डर सेम बताया हुआ है और ये कंडीशन दे रखी है और आपको के की वैल्यू बतानी है। देखो बेटा, b into A का इनवर्स है ना, तो इसे हम लिखते हैं A inverse into B inverse. अब इसके साथ आप क्वेश्चन में जो दे रखा है उसे कंपेयर करो, यानी मैट्रिक्स ए का इनवर्स और बी की पावर में माइनस के। तो यहाँ से आप कंपेयर करेंगे तो के की वैल्यू आपको दिख रही होगी, k will be equal to one, k की वैल्यू वन मतलब ऑप्शन ए चेक करिए, क्वेश्चन फोर्टी फोर्थ का ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है बेटा, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव को देखते हैं। क्वेश्चन फोर्टी फाइव में क्या है, मैट्रिक्स ए गिवन है और ये कंडीशन दे रखी है, आपको एम की वैल्यू बतानी है। कैसे करेंगे, ध्यान से सुनना। यहाँ पर अगर मैं दोनों तरफ मैट्रिक्स ए से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये आपका मैट्रिक्स आई बन जाएगा, मतलब I will be equal to M into A square. समझे मैंने क्या बोला, मैट्रिक्स ए इनवर्स दे रखा है, दोनों तरफ मैट्रिक्स ए से मल्टीप्लाई करो, यानी ऐसे, तो आपको ऐसा मिलेगा। वैसे ये प्री मल्टीप्लिकेशन किया है मैट्रिक्स ए से या पोस्ट मल्टीप्लिकेशन किया है, मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। अब मुझे इस इक्वेशन को यूज करने के लिए सबसे पहले मैट्रिक्स ए का स्क्वायर निकालना पड़ेगा। मैट्रिक्स ए स्क्वायर यानी ये रहा मैट्रिक्स ए, इसको इसी के साथ मल्टीप्लाई कर दो, ये आपका है two two three five minus two. जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, टू टू जा फोर प्लस फिफ्टीन, यानी ये आपका हो जाएगा नाइनटीन, सिक्स माइनस सिक्स यानी जीरो, टेन माइनस टेन यानी जीरो, और ये फिफ्टीन प्लस फोर यानी नाइनटीन। ठीक है बेटा, ये मैट्रिक्स ए का स्क्वायर आ गया, इसको हमें एम से मल्टीप्लाई करना है और यहाँ पर आपका यूनिट मैट्रिक्स तो होगा ही एल एच एस में। एम से मल्टीप्लाई करेंगे तो एम अंदर पहुंचेगा, आपको देगा nineteen M zero zero nineteen M. अब यहाँ पर आप एलिमेंट्स को कंपेयर करेंगे तो one will be equal to nineteen M, यानी एम की वैल्यू क्या आ गई बेटा, ध्यान से देखो, one upon nineteen, one upon nineteen that is there in option B, यानी फोर्टी फिफ्थ का ऑप्शन बी सही हो गया। ठीक है बेटा, अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स की तरफ। Now we have question number forty six with us. यहाँ पर आपको मैट्रिक्स ए दिया हुआ है और ये कंडीशन दे रखी है, आपको लैम्डा प्लस म्यू की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले मैट्रिक्स ए का मुझे स्क्वायर लिखना होगा। ये रहा मैट्रिक्स ए और इसे हम मैट्रिक्स ए के साथ में ही मल्टीप्लाई कर रहे होंगे, तो ये आपको मिलेगा फाइव, चेक करिए, ये आपका बनेगा माइनस टू और फिर माइनस टू यानी माइनस फोर, ये भी आपका माइनस फोर आएगा और ये आपका फाइव आ जाएगा। मैट्रिक्स ए का स्क्वायर आ चुका है। ठीक है, अब यहाँ पर हम वैल्यूज पुट करेंगे। Matrix A square that is five minus four minus four और ये फाइव। अब हमें मैट्रिक्स ए को लैम्डा से मल्टीप्लाई करके यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करना होगा, तो यहाँ पर हम लैम्डा से मल्टीप्लाई करेंगे, ये बनेगा two lambda minus lambda, this will be again minus lambda and this will be two lambda. ठीक है बेटा, अब इसमें हमें प्लस करना है म्यू टाइम्स यूनिट मैट्रिक्स, यानी ये हो जाएगा mu zero zero mu and all that is equal to null matrix. ठीक है, अब इसके बाद हम एल एच एस में सिंप्लीफाई कर लेते हैं जरा। So that will be equal to five minus two lambda, five minus two lambda plus में म्यू, फिर आएगा माइनस फोर प्लस में लैम्डा प्लस में जीरो, छोड़ दो, माइनस फोर प्लस में लैम्डा, ठीक है, फिर फाइव माइनस में टू लैम्डा और प्लस में mu, that is equal to null matrix. अब इसके एलिमेंट्स हम लिख लेंगे और नल मैट्रिक्स का ऑर्डर वही होगा जो एल एच एस वाले मैट्रिक्स का ऑर्डर है। अब यहाँ पर इक्वलिटी ऑफ मैट्रिक्स कंसेप्ट से आप एलिमेंट्स को कंपेयर करेंगे तो माइनस फोर प्लस लैम्डा को इक्वल टू जीरो रखेंगे तो लैम्डा की वैल्यू फोर आ जाएगी, चेक कर लो। फिर यहाँ से five minus two lambda plus mu को जीरो के इक्वल रखोगे तो आपको मिलेगा mu is equal to two lambda minus five, समझे? जीरो के इक्वल रख के मैंने साइड भी चेंज कर दिया। लैम्डा की वैल्यू को पुट करिए, टू फोर ज़ा एट माइनस फाइव यानी थ्री हो जाएगा। लैम्डा और म्यू आपके पास आ चुके हैं, लैम्डा प्लस म्यू यानी फोर प्लस थ्री यानी सेवन। ऑप्शन डी को चेक करिए, क्वेश्चन फोर्टी सिक्स का ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है बेटा, डन। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन की तरफ। अब बेसिकली यहाँ जो क्वेश्चंस है ना, they are based on assertion and reason type questions. ठीक है, तो इनमें हमें किस तरीके से आंसर करना होता है, I am sure कि आप लोगों को पता होगा। आपके पास असर्शन एंड रीजन वाले दो स्टेटमेंट्स होंगे। असर्शन को कैपिटल ए से एंड रीजन को कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करेगा। हमको अप्रोप्रिएट ऑप्शन सेलेक्ट करना है इन ऑप्शंस के according. Both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. तो इस केस में हम ऑप्शन ए को मार्क करेंगे। ऑप्शन बी में क्या है, both assertion and reason are true and reason is not the correct explanation of assertion, तो ऑप्शन बी होगा। ऑप्शन सी में क्या है, असर्शन ट्रू लेकिन रीजन फॉल्स। ऑप्शन डी में क्या है, assertion false but reason true. ठीक है, अब क्वेश्चन 47 आपके पास है, इसको पढ़िए और इसमें क्या आंसर आएगा ये मुझे बताओ। मैट्रिक्स पी दे रखा है असर्शन में और पी डैश मतलब पी ट्रांसपोज दे रखा है, तो रो वन के एलिमेंट सी वन में, रो टू के सी टू में, मतलब ये तो ट्रू है, असर्शन इज ट्रू। रीजन में क्या है, if P and Q are matrices of the order, matrix P और मैट्रिक्स क्यू का ऑर्डर दे रखा है, then order of matrix P Q, तो मैट्रिक्स पी क्यू का ऑर्डर आ जाएगा M by Y, M by Y मतलब रीजन वाला स्टेटमेंट भी ट्रू है, लेकिन यहाँ ट्रांसपोज की बात हो रही है असर्शन में और यहाँ मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के बाद ऑर्डर के ऊपर क्या फर्क पड़ता है उसकी बात हो रही है। दोनों बातें आपस में लिंक नहीं है, मतलब assertion and reason both are true but reason is not the correct explanation of assertion, यानी ऑप्शन बी को मार्क करेंगे। यहां पर आप देख सकते हैं ऑप्शन बी में क्या लिखा हुआ है। ठीक है बेटा, अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 को लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 में क्या है, क्वेश्चन नंबर 48 में क्या बोला हुआ है, असर्शन में एक मैट्रिक्स एम दे रखा है और बोल रहा है कि ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स तो ये नहीं है, चेक करिए कैसे। रो वन के जो एलिमेंट है ना वो as it is C one में आने चाहिए, नहीं आ रखे। इनफैक्ट ये कैसा मैट्रिक्स है ये मुझे कमेंट करके बताना। सिमेट्रिक मैट्रिक्स तो ये बिल्कुल नहीं है, कहने का मतलब ये स्टेटमेंट फॉल्स है। और जिस समय असर्शन का स्टेटमेंट फॉल्स हो जाता है उसी समय आपको पता चल जाता है कि ऑप्शन डी सही हो गया। मतलब रीजन को तो पढ़ के टाइम पास कर सकते हो, बट जरूरत क्या है उसकी। खैर पढ़ लो। If P and Q are square matrices of same order और ये कंडीशन हो तो हमारे पास ऐसा होता है। ये मैं अभी किसी क्वेश्चन में बताकर आया हूं आपको, कहने का मतलब ये तो ट्रू है। और वैसे हमें इस क्वेश्चन के करेक्ट ऑप्शन के बारे में ऑलरेडी पता चल चुका है, ऑप्शन डी सही होगा क्योंकि असर्शन फॉल्स है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 49 की तरफ चलते हैं। Now we have question number 49 and question 50। Question 49 में मैट्रिक्स एक्स दिया हुआ है, तो माइनस एक्स क्या होगा, यानी सभी एलिमेंट को माइनस वन से मल्टीप्लाई करना होगा। और मेरे ख्याल में ये बिल्कुल ठीक है, मतलब असर्शन का स्टेटमेंट ट्रू है। एक बार चेक करिए ध्यान से। ठीक है बेटा, रीजन में क्या है, an element present in ith row and jth column in the matrix B is given by B I J. बिल्कुल ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब रीजन भी ट्रू है। लेकिन दोनों का आपस में लिंक क्या है, कोई भी लिंक नहीं है। ठीक है, जब कोई लिंक नहीं है मतलब इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। असर्शन और रीजन में कोई भी आपस में लिंक नहीं है, बट दोनों स्टेटमेंट्स ट्रू हैं। ठीक है बेटा, क्वेश्चन 50 में क्या बोला हुआ है, assertion matrix M is a diagonal matrix. अब वैसे तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स है और नल मैट्रिक्स भी है, तो ये डायगोनल मैट्रिक्स होगा या नहीं होगा, काफी कंट्रोवर्सी होती है इस क्वेश्चन के ऊपर। अगर ये स्क्वायर मैट्रिक्स है जिसके नॉन डायगोनल एलिमेंट्स जीरो हैं तो फिर ये पक्का डायगोनल मैट्रिक्स है, क्योंकि डायगोनल मैट्रिक्स की डेफिनेशन में सिर्फ नॉन डायगोनल के एलिमेंट्स को जीरो बोला जाता है, डायगोनल एलिमेंट्स क्या होगा इसके बारे में कोई बात नहीं की जाती है, समझे? यानी ऐसा स्क्वायर मैट्रिक्स जिसके नॉन डायगोनल एलिमेंट्स जीरो हो वो डायगोनल मैट्रिक्स होगा। तो यहां पर नॉन डायगोनल एलिमेंट्स जीरो हैं, डायगोनल एलिमेंट्स में क्या है इसके बारे में डेफिनेशन में कुछ भी नहीं बोला जाता है। तो कहने का मतलब ये ट्रू स्टेटमेंट है। ठीक है, अब रीजन में क्या बोला हुआ है इसको भी पढ़ के देख लो। The diagonal matrix is a square matrix in which all the non diagonal elements are zero. तो बेसिकली यहां पर तो एज it is definition दे दिया गया है, डायगोनल मैट्रिक्स के लिए। कहने का मतलब assertion and reason both are true and reason is the correct explanation of assertion as well, यानी ऑप्शन ए सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 50 के लिए। Okay, now before I wind up the class for now, अगर आपको इस टेस्ट का पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाउनलोड लिंक मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आपको इस टेस्ट का पीडीएफ मिलेगा और बाकी दूसरे टॉपिक के भी टेस्ट मिलेंगे। आप इन सभी टेस्ट को अपने दूसरे क्लासमेट्स के साथ भी शेयर कर सकते हो। ठीक है बच्चों, अब इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी क्लासमेट्स को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। ठीक है बच्चों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then be good, take care, all the best.